हेलो दोस्तों, आज का टॉपिक लेते हैं national commission for backward class. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ये यूपीएससी का जो मेंस पेपर है उसके GS2 में बहुत इंपॉर्टेंट है उसके लिए, यानी पॉलिटी सेक्शन में। और बीपीएससी का मेंस का जो पेपर 1 का जो करंट सेक्शन है, करंट अफेयर्स का जो सेक्शन है, करंट इंपॉर्टेंस का, यानी पेपर 1 का सेक्शन 2, और बहुत इंपॉर्टेंट है उसको पेपर 2 के लिए सेक्शन 1 जो कि पॉलिटी सेक्शन है। ये दोनों सेक्शन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आइए हम लोग इसके बारे में बात करते हैं। National commission of backward class अभी कुछ दिनों पहले न्यूज में था। न्यूज में क्यों था? तभी लोकसभा जो है एक संविधान संशोधन बिल पास किया लोकसभा में, और उसमें जो है national commission for backward class है उसका नाम बदल करके रख दिया है national commission for socially and educationally backward class, यानी ncbc जो था उसका नाम हो गया है national commission for socially and educationally backward class. अब इसके साथ साथ जो national commission for backward class bill 2017 था उसको पास करते ही जो 1993 का जो लॉ है वो अपने आप रिपील हो जाएगा, उसको हटा दिया जाएगा। अब हम लोग इसको देखते हैं कि इस जो विधेयक आया, ये जो बिल आया national commission for backward class, इसके फीचर्स क्या है, इसमें क्या क्या है इस बिल में। फीचर्स में देखें तो इसका पहला फीचर्स यही है कि इसको कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस मिल गया, अब इसको संवैधानिक दर्जा मिल गया। जो आर्टिकल 338B के तहत उसके अंदर में जो socially and educationally backward class के बारे में जो लिखा गया है आर्टिकल 338B, उसके अंदर इसको कॉन्स्टिट्यूशनल, उसके तहत इसको कॉन्स्टिट्यूशनल दर्जा मिल गया है। इसके सेकंड फीचर्स में देखें तो पहले जो वन लिस्ट इंस्टीड ऑफ टू, यानी अब एक ही लिस्ट होगा, दो लिस्ट नहीं होगा। पहले जो क्या होता था, पहले एक सेंट्रल लिस्ट तैयार किया जाता था obc के लिए और एक स्टेट लिस्ट तैयार किया जाता था obc के लिए। स्टेट में जो भी obc कास्ट का जो लिस्ट है उसका तैयार किया जाता था सेंटर स्टेट के लिए, अलग अलग, दोनों पैरेलल में एग्जिस्ट करता था, एक साथ एग्जिस्ट करता था। लेकिन अभी जो है इस संशोधन विधेयक में अब एक ही होगा जो सेंटर के पास होगा, यानी सेंट्रल लिस्ट होगा जो obc के लिए, उसी को मान्य माना जाएगा, जैसे कि schedule caste और शेड्यूल ट्राइब्स के केस में होता है। तो there will be no parallel existence of central and state OBC list. Third features में देखें तो पार्लियामेंट जो है, parliament to decide on inclusion and exclusion, यानी पार्लियामेंट डिसाइड करेगा कि किस कास्ट को backward class में इंक्लूज किया जाए और एक्सक्लूड किया जाए, मतलब उसको ऐड किया जाए या फिर निकाला जाए। संविधान में लिखा गया है आर्टिकल 342 के तहत कि प्रेसिडेंट यानी राष्ट्रपति जो है स्पेसिफाई कर सकते, किसी कास्ट का पहचान कर सकते हैं socially and educationally backward class के रूप में, अलग अलग स्टेट और यूनियन टेरिटरी में।
और ये वो तभी करेंगे जो वहाँ के गवर्नर, जो भी उस कंसर्न्ड स्टेट, जो भी उस स्टेट या यूनियन टेरिटरी के जो गवर्नर है उससे कंसल्ट करके करेंगे। जबकि parliament law of parliament जो है उसको पूरा अधिकार है कि वो backward class का जो लिस्ट है उसको वो अमेंड कर सकता है, उसको संशोधित कर सकता है, उसको घटा सकता है या बढ़ा सकता है, उसमें लिस्ट ऐड कर सकता है या फिर लिस्ट में से इंक्लूड और एक्सक्लूड दोनों कर सकता है। डेवलपमेंट, अगर फोर्थ फीचर्स में देखें तो डेवलपमेंट की बात किया गया है, मतलब ये जो बिल है इसमें रिकॉग्नाइज किया गया है कि reservation के साथ साथ उसको डेवलपमेंट नीड्स का भी ध्यान दिया जाए। Means the bill has recognized the development needs in addition to reservations. ये जो है ये अब सुनवाई करेगा जो भी प्रॉब्लम्स है, जो भी कष्ट हैं या जो भी ग्रीवेंसेज हैं, जो socially and educationally backward class का जो भी प्रॉब्लम्स है उसको national commission for backward class यानी national commission for socially and educationally backward class है, ये commission देखेगा। पहले यही काम जो है, ये commission का यही काम जो है, पहले दूसरा commission काम करता था, वो commission था national commission for schedule caste, यानी national commission for schedule caste ये पहले देखता था socially and educationally backward class के इश्यूज को, जो कि आर्टिकल 338 में मेंशन किया गया है। फिफ्थ फीचर्स में है कि जो डिफिनीशन दिया गया है, परिभाषा दिया है सोशली, जो कि सामाजिक और जो शैक्षिक जो backward class है, socially and educationally backward class है, उसका डिफिनीशन दिया गया है। इसके लिए एक नया क्लाउज ऐड किया है 26C, जो आर्टिकल 366 के तहत इसको ऐड किया गया है, जिसमें डिफिनीशन दिया है socially and educationally backward class के बारे में। और ये जो backward class है ये आर्टिकल 342 ये के अंदर constitution में आता है। इस विधेयक के, इस बिल के आने से फ़ायदा क्या होगा? तो सबसे पहला कि बेनिफिट ऑफ अमेंडमेंट, इससे संशोधन से फ़ायदा क्या होगा? सबसे पहला चीज़ कि ट्रांसपेरेंसी आएगी, यानी पारदर्शिता आएगी। जो पहले जो भी थे, जो भी एग्जीक्यूटिव थे, जो भी वहाँ का मंत्रालय चाहे जो भी कोई होता था, वो अपने मनमाना ढंग से obc या फिर backward class या फिर सोशली एजुकेशनली backward class के लिए अपना डिसीजन लेता था और मनमाना करता था। लेकिन अब ये सारे प्रोसेस जो है अब पार्लियामेंट के थ्रू होगा। Means it is difficult to get an arbitrary decision passed in parliament than through an executive order. तो यानी अब एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के बजाय अब ये जो भी इससे रिलेटेड जो भी डिसीजन पास होगा वो पार्लियामेंट के थ्रू होगा। तो इस वजह से काफ़ी ट्रांसपेरेंसी आएगी। सेकंड हो गया पॉलिटिकल अपॉर्चुनिटीज में, मतलब राजनीतिक फ़ायदा। राजनीतिक फ़ायदा अभी ज़्यादा नहीं ले पाएंगे, क्योंकि जो पहले जो स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट को जो प्रेशर दिया जाता था नॉन backward कम्युनिटी के द्वारा, उनको जो है backward class कम्युनिटी में ऐड किया जाए, उनके लिस्ट में ऐड किया जाए, अभी ऐसा नहीं कर पाएंगे। और ओपोजिशन जो ब्लेम करते हैं, जो राजनीतिक फ़ायदा उठाने के लिए जो सरकार को इलेक्शन के समय जो परेशान करते हैं कि इस कास्ट को डाला जाए, इसमें नहीं डाला जाए, अब ऐसा नहीं हो पाएगा, इसका फ़ायदा नहीं उठा पाएंगे क्योंकि अभी पूरी तरह से पार्लियामेंट के हाथ में चला गया है। और जो तीसरा फ़ायदा है, जो थर्ड बेनिफिट है, वो है कि इसको अब संवैधानिक दर्जा मिल गया, यानी कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी मिल गया है। अब इसको कॉन्स्टिट्यूशन अथॉरिटी मिलने के साथ साथ जो है अब इसको एक पावर दिया गया, इसको पावर ज़्यादा बढ़ गया है और इसकी वजह से जो भी obc से रिलेटेड जो इश्यूज होते हैं उसको जो कंप्लेन होते हैं उसको अभी सुनेंगे और उस पर अपना commission जो है अपना डिसीजन देगा, जो कि पहले जो schedule caste और schedule tribe commission के लिए होता आता था। तो अब ये काम obc के लिए भी होगा, मतलब एक कॉन्स्टिट्यूशनल दर्जा इसको मिल गया तो कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी मिल गया है। अब इसको लेकर जो national commission for backward class, इसको लेकर जो इशू है, जो कि मुद्दा है, जो कि इसमें जो या तो इसको कह सकते हैं कि इसको जो नुकसान या फिर इसमें जो प्रॉब्लम्स आ रहे हैं वो प्रॉब्लम्स क्या हैं। सबसे पहला तो इसको प्रॉब्लम है कंपोजिशन का। कंपोजिशन में है कि पहले जो है इसमें कंपोजिशन जो कि इसका जो सुप्रीम कोर्ट का जो जजमेंट आया था मंडल केस में, उसमें बोला गया था कि national commission for backward class है उसमें एक एक्सपर्ट बॉडी है, उसमें अच्छे अच्छे लोग हैं जो एक एक्सपर्ट बॉडी है। 1993 में जो है national commission for backward class आया था। इसमें प्रोवाइड किया गया था एक चेयरमैन जो कि भूतपूर्व जज होंगे, सेक्रेटरी होंगे, एक मेंबर सेक्रेटरी होंगे और सेक्रेटरी लेवल के ऑफिसर्स भी इसमें इंक्लूडेड होंगे, और एक मेंबर जो होंगे जो सोशल साइंटिस्ट होंगे, सामाजिक मुद्दा से लेकर होंगे, और जो दो पर्सन्स होंगे और जो उसमें इंक्लूडेड दो पर्सन होंगे जिनको स्पेशल नॉलेज है, स्पेशल ज्ञान है backward class के बारे में। लेकिन अभी का जो इसमें फीचर्स में कोई एक्सपर्ट बॉडी नहीं है, इसमें कोई प्रोवाइड नहीं किया है कि नेशनल, इसमें कोई कंपोजिशन है कि national commission for backward class bill में कोई एक्सपर्ट बॉडी का कोई प्रोविज़न इसमें नहीं डाला गया, नहीं प्रोवाइड किया गया है। और जो सेकंड इशू है वो है फेडरल स्ट्रक्चर को लेके, क्योंकि इसमें जो है पूरी तरह से जो डिसीजन है ये सारा सेंटर को हो रहा है। अगर किसी स्टेट में वहाँ पे obc reservation या backward class reservation का डिमांड होता है तो वहाँ पे स्टेट कुछ नहीं कर सकती है क्योंकि पूरी तरह से सेंटर के हाथ में है। तो वहाँ पे फेडरल स्ट्रक्चर जो है वो संघवाद को कहीं ना कहीं वो नुकसान कर रहा है। तो इस वजह से राज्यों को इसमें प्रॉब्लम होगा, राज्य का इसमें जो पावर जो है ना वो घट जाएगा, वो कम हो गया है। हालांकि अभी राज्यसभा इसको पास नहीं किया है, अभी राज्यसभा में जाना है। राज्यसभा के साथ साथ इसको स्पेशल मेजोरिटी यानी 2/3 मेजोरिटी लाना होगा राज्यसभा में, और जो 50% से ज़्यादा स्टेट गवर्नमेंट को इसको अनुमोदन करना होगा, तब जाके राज्यसभा में पास होगा। उसके बाद फिर प्रेसिडेंट के थ्रू ये पूरी तरह से एक्ट बन जाएगा। और थर्ड में जो कि रिकमेंडेशंस, जो कि national commission for backward class जो है इसका रिकमेंडेशन, इसके जो सिफारिश है, जो भी ये रिकमेंडेशन देगा ये कोई बाइंडिंग नहीं है, यानी इसके रिकमेंडेशंस को मान भी सकता है, नहीं भी मान सकता है। तो ये भी एक इशू है जिसकी वजह से प्रॉब्लम हो सकती है। फोर्थ पॉइंट में है कि रिवीजन ऑफ लिस्ट, इसमें कहीं भी मेंशन नहीं किया गया, पूरी तरह से आर्टिकल 338B(5) पूरी तरह से साइलेंट है। इसमें कहीं भी पीरियोडिक रिवीजन यानी एक समय बाद जो लिस्ट का रिवीजन हो, लिस्ट को फिर से देखा जाए, रिव्यू किया जाए, सोशली एजुकेशनली backward class के बारे में, उसके बारे में कहीं कुछ दिया नहीं, यानी जो कि national commission for backward class के कंसल्टेशन के साथ, यानी उसके साथ साथ जो रिवीजन किया जाएगा एक समय के बाद, कहीं रिवीजन की, पीरियोडिक रिवीजन की कहीं बात नहीं किया गया है। जो फिफ्थ इशू है उसमें बोला गया कि अमेंडिंग आर्टिकल 366, यानी कहीं संशोधन का इसमें कुछ प्रक्रिया नहीं है कि यानी इसमें जो लिखा गया है, जो डेफिनेशन है obc का, वो हो सकता है जो भी जो करंट डेफिनेशन है, जो सोशल एंड एजुकेशनल क्राइटेरिया, हो सकता है इसके आगे भी जाए, तो इसके बारे में कहीं संशोधन के बारे में कहीं कुछ नहीं मेंशन किया गया है। और अगर सिक्स्थ इशू में देखें तो similar footing on a similar footing as SC ST, मतलब इसमें माना गया है कि जो backward class और schedule caste and schedule tribes, ये तीनों को एक ही लीग में, एक ही लाइन में खड़ा कर दिया गया है। और बोला गया कि तीनों को मैंने इस तरह से डिफाइन किया गया है कि जो जैसे SC ST के साथ भेदभाव हुआ है उसी तरह से obc के साथ भी हुआ है, डिस्क्रिमिनेशन और जो समाज में उसका भेदभाव और सोसाइटी से एक्सक्लूजन और उस पर जो हिंसा, जो कि ये हिस्टोरिकली देखा जाए तो ये जस्टिफिकेशन नहीं है, ये न्याय से अलग है, यानी हिस्टोरिकल जस्टिफिकेशन नहीं लगता है। तो ये अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसको आप लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने से आपको जो भी आगे का वीडियो है वो आपको मिल जाएगा। इससे रिलेटेड अगर कोई आप सजेशन देना चाहते हैं तो आप ज़रूर लिखें comment box में। और अगर इस बार जो मेंस के लिए इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं उस टॉपिक्स का नाम भी लिखें जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है और उसको डिस्कस करना ज़रूरी है, तो वैसे टॉपिक को हम लोग ज़रूर डिस्कस करेंगे। So thanks for watching. Okay, bye.